कानपुर आईआईटी के दो छात्र गंगा में डूब गए, जिसमें से एक छात्र को बचा लिया गया है। पुलिस और गोताखोर ने छात्र की तलाश शुरू कर दी है। घटना के बाद संस्थान के अधिकारी मौके पर पहुंच गए। डूबा हुआ छात्र राजस्थान का रहने वाला है और वह आईआईटी में पांचवें सेमेस्टर का छात्र था। एसपी कर्नलगंज त्रिपुरारी पांडे के मुताबिक आईआईटी कानपुर के 10 छात्रों का समूह गंगा बैराज घूमने गया। यहां से छात्र कोहना थाना क्षेत्र के कल्लूपुरवा की ओर नहाने लगे। अचानक गहराई अधिक होने से दो छात्र डूबने लगे। अन्य छात्रों ने शोर मचाया, जिसके बाद घाट के पास मौजूद गोताखोरों ने एक को बचा लिया, उसे अस्पताल भेजा गया है। जिस जगह पर छात्र नहा रहे थे उस जगह पर बहाव भी तेज था, जबकि दूसरा छात्र गहराई में समा गया। डूबने वाले छात्र का नाम चंचल है, वह राजस्थान के झुंझुनू का रहने वाला है। सूचना मिलने पर कोहना पुलिस मौके पर पहुंची। छात्र की तलाश के लिए गोताखोर पानी में उतरे पर वह नहीं मिला। मौके पर पुलिस व रेस्क्यू टीम के साथ अन्य छात्र और गोताखोर चंचल को खोजने में लगे रहे। साथी के डूबने से उनके साथ आए अन्य छात्रों का रो रोकर बुरा हाल है। गोताखोरों का कहना है कि पानी का बहाव बहुत तेज है, फिर भी छात्र को खोजने के प्रयास किए जा रहे हैं। आईआईटी के अधिकारियों के मुताबिक छात्र के परिजनों को सूचना दे दी गई है।